नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में preposition से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इस Practice Set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ होगी उसका आपको पासवर्ड मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट ऑप्शन जरूर बताएं। आप लोग स्कोर नहीं बताते हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है। इससे मुझे ये पता चल जाता है कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं किस लेवल पे हैं। ये preposition का जो है बिल्कुल बेसिक मैंने लिया है, आप लोगों को जो है बेसिक भी पता होना चाहिए। आप लोग अगर मानते हैं कि ये मुझे सब कुछ आता है तो वहीं पर आप लोग गलती कर देते हैं। आपको कितना भी बेसिक लगे, आपको कितना भी इजी लगे, तो आपको उसको सॉल्व जरूर करना है और लास्ट में आप लोगों को स्कोर जरूर बताना है कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है question number one, the poor have to work blank morning to evening. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन लिए हैं, आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपके सारे क्वेश्चन जो हैं सही हो जाएंगे। तो इसमें राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी होगा। आप सभी को ये पता होगा फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग होता है। तो यहाँ पे जो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the poor have to work from morning to evening, गरीबों को सुबह से शाम तक जो है काम करना पड़ता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, I go blank swimming every morning. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है मैं रोज सुबह तैरने के लिए जाता हूँ, तो यहाँ पे जो है go for swimming every morning, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है never laugh blank the disabled. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो लाफ के बाद जो है एट preposition आता है, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, विकलांगों पर कभी मत हंसो, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन question number four, please wait blank me I am coming within five minutes. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आप सभी लोग याद रखिएगा जब वेट के बाद आगे कोई पर्सन दिया हो तो आपको preposition जो है ये फॉर लगाना है। जब आगे कोई पर्सन दिया हो, जब आगे स्टेशन की बात की जाए, जब आगे स्टेशन की बात की जाए तो आपको preposition जो है ये लगाना है, क्या ये लगाना है एट, ये आपको याद रखना है।
जब आगे स्टेशन की बात की जाए तो आपको Preposition जो है वेट के बाद एट Preposition लगाना है और जब आगे कोई पर्सन दिया हो तो आपको फॉर Preposition लगाना है। तो ये दो Preposition आपको वेट के बाद याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number five, he fell blank love with Sakshi. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा फेल के बाद जो है इन Preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he fell in love with Sakshi, तो उसे जो है साक्षी से प्यार हो गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है I got your parcel blank Tuesday. तो इसमें आप सभी को याद रखना है जब भी दिनों के नाम दिए हों जैसे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, तो हमेशा इनसे पहले जो Preposition आएगा ये हमेशा ऑन आएगा। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मुझे आपका पार्सल जो है ये ट्यूसडे को मिला है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number seven, she was married blank an early age. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। मैरिड के बाद आप सभी ने सुना होगा कि मैरिड के बाद टू Preposition आता है, तो यहाँ पे टू Preposition नहीं होगा क्योंकि हम आगे कोई पर्सन नहीं दिया है। तो यहाँ पे जो है एट Preposition होगा। जब आगे जो है किसी के जैसे अर्ली मतलब कि कम कम उम्र में जो है किसी की शादी हो गई है तो उसके लिए जो है हमेशा आप एट Preposition यूज़ करेंगे। तो उनकी जो है कम उम्र में जो है शादी हो गई थी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो एट है, his father died blank the age of sixty three. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है उनके पिता की जो मृत्यु है ये सिक्सटी थ्री उम्र में हो गई। तो यहाँ पे जो है सेंटेंस में जो है राइट ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे जो है एट Preposition आएगा। ये आप सभी को जो है याद रखना है। जब डाई के बाद में आपको डाई के बाद जो Preposition आते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। जब डाई के बाद Preposition जो है ये फॉर आएगा तो आगे जो है किसी मतलब अपने देश के लिए मर जाना, मतलब अपनी कंट्री के लिए मर जाना, तो यहाँ पे जो है डाई के बाद जो है फॉर Preposition आएगा। अगर बात की जाए डाई के बाद ऑफ Preposition कब आता है, जब डाई के बाद ऑफ Preposition तब आता है जब आगे कोई बीमारी से मर जाए। जब आगे किसी बीमारी से या फिर किसी डिसीज से मर जाए तो आपको जो है डाई के बाद ऑफ Preposition लगाना है। जब डाई के बाद इन Preposition आएगा तब वो जो है युद्ध के मैदान में या तो मरा हुआ होगा या फिर बिस्तर पे या फिर एक्सीडेंट में मरा होगा, तो डाई के बाद इन Preposition आएगा। अगर बात की जाए डाई के बाद जो है बाई Preposition कब आता है, डाई के बाद बाई Preposition तब आता है जब कोई सुसाइड करता है या फिर कोई हिंसा करता है, वायलेंस जो है क्रिएट करता है, उस सिचुएशन में जो है डाई के बाद बाई Preposition आता है। ये सभी को आपको लिख लेना है क्योंकि आपको ऐसे याद नहीं होगा, आप एक बार लिख लेंगे इसको तो आप लोगों को याद हो जाएगा। अगर बात की जाए डाई के बाद जो है फ्रॉम Preposition कब आता है, डाई के बाद फ्रॉम Preposition तब आता है जब कोई किसी कारण से मर जाए, मतलब किसी घाव से मर जाए या फिर किसी चोट से मर जाए, तो ऐसे जो है डाई के बाद फ्रॉम आता है। जब कोई किसी ज़्यादा काम करने से मर जाए तो हार्ड लेबर तो आप लोगों को ये याद रखना है, जब किसी कोई भी कारण से मर जाए तो फ्रॉम Preposition आता है। और जब डाई के बाद जो है थ्रो Preposition आएगा, जब डाई के बाद थ्रो Preposition कब आएगा, जब कोई अपनी लापरवाही से मर जाए तो डाई के बाद थ्रो Preposition आएगा। तो ये सभी Preposition आपको याद रखने हैं। और यहाँ पे मैंने एट Preposition यूज़ किया है, तो यहाँ पे जो है उनकी जो जो मृत्यु हुई है वो 63 जो है उम्र में हुई है, तो यहाँ पे जो है एट Preposition आएगा। और यहाँ पे भी मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे भी आपको एट Preposition लगाना है। यहाँ पे उनकी शादी जो है कम उम्र में हुई, तो यहाँ पे भी आपको एट लगाना है। उनके पिता का जो है तिरसठ वर्ष की आयु में जो है निधन हो गया, इस सेंटेंस का जो है मतलब हो जाएगा। आपको मैंने डाई के बाद जो Preposition आते हैं वो मैंने आपको सारे बता दिए हैं। यहाँ पे जो है एक भी फॉलो नहीं हो रहा था, इसलिए यहाँ पे जो है एट Preposition का आप यूज करेंगे। अगर नॉर्मल ऐसे बात की जाएगी तो आपको जो है ऐसे में एट Preposition आपको लगाना है। अगला जो question, question number nine, they will go to Bangalore blank plane. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है बाई प्लेन होगा, आप सभी को ये पता होगा। जब आप लोग जो है ट्रेवल करते हैं किसी जगह के लिए तो यहाँ पे जो है अगर आप बस से करते हैं तो यहाँ पे बाई बस हो जाएगा, अगर यहाँ पे कार से करते हैं तो बाई कार हो जाएगा, प्लेन से करते हैं तो बाई प्लेन हो गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वे विमान से जो है बेंगलोर जाएंगे, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन जो है, the man blank a beard is my brother. इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। यहाँ पे जो है the man with a beard is my brother, मतलब कि जो दाढ़ी वाला आदमी है वो मेरा भाई है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the man with a beard is my brother. अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, I am grateful blank my friends for their moral support. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है ग्रेटफुल के बाद जो है टू Preposition आता है, ये आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ग्रेटफुल के बाद जो है टू Preposition आता है जब आगे जो है किसी पर्सन के बारे में बात की जाएगी। तो यहाँ पे जो है my friends के बारे में बात की गई है, तो यहाँ पे जो है टू Preposition आएगा। और फॉर Preposition कब आता है ग्रेटफुल के बाद? जब ग्रेटफुल के बाद जो है फॉर Preposition तब आता है जब आगे किसी वस्तु के बारे में या फिर किसी जगह के बारे में बात की जाए। तो जब आगे किसी थिंग के बारे में बात की जाए तो आपको जो है फॉर Preposition लगाना है ग्रेटफुल के बाद, और जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको टू Preposition लगाना है। तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मैं अपने दोस्तों का जो उनके मोरल सपोर्ट के लिए जो है उनका आभारी हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, Gandhi ji fought blank the freedom of our country. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है फाइट का जो है सेकंड फॉर्म लिखा है। यहाँ पे जो है फाइट, फाइट का जो सेकंड फॉर्म होता है फॉट, और थर्ड फॉर्म में जो है फॉट ही होता है। तो यहाँ पे जो ये लिखा है ये सेकंड फॉर्म है। यहाँ पे ये सेंटेंस जो है ये किस में दिया है, तो ये दिया है पास्ट इंडेफिनिट में, जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। तो यहाँ पे जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म यहाँ पे दी है। तो यहाँ पे जो Preposition आएगा फाइट के बाद कौन कौन से Preposition आते हैं, तो फाइट के बाद जो preposition आता है ये हमेशा फॉर आता है जब आगे फ्रीडम के बारे में बात की गई होगी। तो यहाँ पे जो है जो है फॉर, फॉर यहाँ पे preposition करेक्ट हो जाएगा। तो गांधी जी ने जो है हमारे देश की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। ये आप सभी लोग जो है फाइट के बाद जो preposition है फॉर preposition आप लोग याद रखिए जब आगे फ्रीडम के बारे में बात की जाए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है, this watch is a gift blank my uncle. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है जो गिफ्ट मिला है ये किससे मिला है, my uncle, तो फ्रॉम my uncle. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे this watch is a gift from my uncle, मतलब ये घड़ी जो है मेरे चाचा की ओर से जो है एक उपहार है, तो यहाँ पे एक गिफ्ट है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, he spoke blank the subject for two hours regularly. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है स्पोक लिखा है, तो यहाँ पे जो है स्पोक जो है स्पीक का सेकंड फॉर्म है, स्पीक का जो सेकंड फॉर्म है ये स्पोक लिखा है और थर्ड फॉर्म में जो है स्पोकन होता है। ये आप सभी को पता होना चाहिए। स्पोकन, स्पोकन जो है ये थर्ड फॉर्म होता है, ये जो है ये थर्ड फॉर्म है और ये जो है यहाँ पे लिखा जो है ये सेकंड फॉर्म है और ये इसका फर्स्ट फॉर्म है। यहाँ पे जो है सेंटेंस जो है ये किसमें दिया है, पास्ट इंडेफिनिट में, जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। तो यहाँ पे जो स्पीक के बाद preposition जो आएगा ये ऑन preposition आएगा जब किसी आगे सब्जेक्ट के बारे में बात की जाएगी। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, उन्होंने जो है इस विषय पर नियमित रूप से दो घंटे बात की, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, they will leave the place blank ten P M. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है एट टेन पी एम हो जाएगा। जब भी घड़ी का टाइम दिया हो तो आपको एट preposition लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप सभी को याद रखना है टेन पी एम या फिर टेन ओ क्लॉक या फिर टेन थर्टी, आपको ये चीज़ याद रखना है। तो हमेशा आपको एट preposition लगाना है, जब भी घड़ी का समय दिया हो तो आपको preposition जो है एट लगाना है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा बे रात दस बजे यहाँ से चले जाएंगे, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है, she was punished blank stealing the sari. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, पनिश फॉर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का मतलब जो हो जाएगा उसे जो है एक साड़ी चोरी करने के लिए दंडित किया गया है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। आप सभी लोग याद रखिए पनिश फॉर होता है तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है, the box belonged blank the landlord. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका जो है बिलोंग्ड जो है यहाँ पे जो है विद हो जाएगा, विद the landlord, मतलब कि जो बक्सा है ये जमींदार के पास था।
इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, you must finish your project blank five o'clock positively. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब किसी चीज़ को जो है किसी समय तक जो है ख़त्म करना है तो उसके लिए टिल Preposition आएगा। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा आपको अपने प्रोजेक्ट को पाँच बजे तक जो है सकारात्मक रूप से समाप्त करना होगा, इस सेंटेंस का मतलब होगा। तो यहाँ पे जो है टिल Preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 जो है, children are fond blank chocolates and computer games. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जो बच्चे हैं ये जो है चॉकलेट्स और कंप्यूटर गेम्स को जो है पसंद करते हैं, तो फोन्ड के बाद हमेशा जो है ऑफ Preposition आएगा। तो यहाँ पे जो है ऑफ, यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप सभी को ये याद रखना है, फोन्ड के बाद हमेशा ऑफ Preposition आता है। बच्चे चॉकलेट और कंप्यूटर गेम के जो है शौकीन होते हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 जो है, we get rains blank July every year. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब भी आपको जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई ये आपको जो है मंथ दिए हों तो आपको Preposition जो है इन Preposition लगाना है, ये आप सभी को याद रखना है। और जब भी आपको ईयर भी दिया हो तो अभी आपको जो है Preposition इन लगाना है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जो है इन Preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जुलाई की जगह अगर जून होता तब भी आपको इन Preposition लगाना है, ये आपको याद रखना है। जितने भी मंथ्स हैं जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, आपको इनसे पहले हमेशा आपको इन Preposition लगाना है। और जितने भी ईयर हैं उनसे भी पहले आपको जो है इन Preposition लगाना है। जैसे 2001, इससे भी पहले इन Preposition आएगा और 1999 से भी पहले जो है इन Preposition आएगा, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 जो है, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें, जिससे कि उनकी हेल्प हो सके। आप लोग जो है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करिए, क्योंकि वीडियो को बनाने में भी काफ़ी मेहनत लगती है। अगर आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे एक न्यू वीडियो क्रिएट करने के लिए जो है मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो question, question 21, his father died blank cancer. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। मैंने आपको पीछे बताया भी था कि डाई के बाद कौन-कौन से Preposition आते हैं। तो आपको मैंने यहाँ पे क्या बताया था, जब कोई बीमारी से कोई मर जाता है तो आपको ऑफ Preposition लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो आपको मैंने कौन-कौन से Preposition और बताए हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। तब डाई के बाद जो है फॉर Preposition कब आता है, जब कोई अपने देश के लिए ख़त्म हो जाए या फिर शहीद हो जाए तो उसके लिए डाई के बाद जो है फॉर Preposition आएगा। अगर बात की जाए डाई के बाद ऑफ Preposition कब आता है, जब कोई किसी बीमारी से ख़त्म हो जाए। और डाई के बाद जो इन Preposition आता है ये कब आता है, जब कोई बिस्तर पे लेटे लेटे ख़त्म हो जाए या फिर जो है युद्ध के मैदान में जो है ख़त्म हो जाए या फिर एक्सीडेंट में ख़त्म हो जाए तो आपको डाई के बाद इन Preposition लगाना है। और डाई के बाद जो है विद Preposition कब आता है? जब कोई किसी के साथ जो है मर जाता है तो डाई के बाद आपको विद Preposition लगाना है। अगर बात की जाए डाई के बाद फ्रॉम Preposition कब आता है तो डाई के बाद फ्रॉम Preposition तब आता है जब कोई किसी कारण से मर जाए तो डाई के बाद आपको फ्रॉम Preposition लगाना है। और डाई के बाद बाई Preposition कब आता है तो डाई के बाद बाई Preposition तब आता है जब कोई सुसाइड करता है या फिर वायलेंस करता है, वायलेंस क्रिएट करता है फिर या हिंसा क्रिएट करता है तो आपको बाई Preposition लगाना है। और डाई के बाद जो है थ्रो Preposition कब आता है तो डाई के बाद थ्रो Preposition आता है जब कोई लापरवाही से मर जाता है तो आपको डाई के बाद थ्रो Preposition लगाना है। तो इतने Preposition आपको याद रखने हैं। अगला जो question, question 22, he is not popular blank the students. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है पॉपुलर के बाद जो है अमंग Preposition आएगा। जब दो लोगों से अधिक लोगों की बात की जाएगी तो हमेशा आपको जो है अमंग Preposition यूज़ करना है। जब दो लोगों की बात की जाएगी तो आपको बिटवीन का यूज़ करना है। और जब दो लोगों से अधिक मतलब दो से अधिक लोगों की बात की जाए तो आपको जो है अमंग Preposition यूज़ करना है। तो यहाँ पे द स्टूडेंट्स की बात की गई है, मतलब कि यहाँ पे जो है दो से अधिक लोगों की बात की गई है, तो इसलिए यहाँ पे जो Preposition यूज़ किया है तो अमंग Preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा वह छात्रों के बीच लोकप्रिय नहीं है, वह छात्रों के बीच जो है स्टूडेंट्स के बीच जो है पॉपुलर नहीं है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है she has great love blank her children. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है लव के बाद जो राइट ऑप्शन हो जाएगा लव फॉर हर चिल्ड्रन। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उसे अपने बच्चों से बहुत प्यार है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो लव फॉर यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question 24, he was prevented blank going to college. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो प्रिवेंट के जो बाद Preposition आता है ये हमेशा फ्रॉम आता है, तो प्रिवेंटेड के बाद भी फ्रॉम Preposition आएगा। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा उन्हें कॉलेज जाने से रोका गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन 25, listen blank what your teachers say. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है लिसन के बाद जो है टू Preposition आता है, ये आप सभी को पता होगा। तो listen to what your teachers say मतलब कि सुने कि उनके जो है आपके शिक्षक क्या कहते हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन 26 जो है please beware blank the dog. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो बिवेयर के बाद जो preposition आता है ये आता है यहाँ पे ऑफ preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप जो है प्लीज़ जो है कुत्ते से सावधान रहें, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा please beware of the dog. तो इसमें जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question 27, this book is a collection blank Shakespeare's poem. तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कलेक्शन के बाद ऑफ preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे this book is a collection of Shakespeare's poem, तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा ये जो बुक है ये शेक्सपियर की कविता का एक संग्रह है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question 28, they have quarrelled blank a piece of land. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। आप सभी लोग याद रखिए जब क्वेरल के बाद जो है आगे कोई पर्सन हो, जब क्वेरल के बाद जब आगे कोई पर्सन से मतलब लड़ाई झगड़ा हुआ हो तो आपको preposition जो है ये विद लगाना है, और जब आगे किसी मैटर के बारे में बात की जाए तो आपको ओवर preposition लगाना है। ये दो preposition आपको याद रखने हैं क्वेरल के बाद। जब क्वेरल के बाद आगे जो है कोई पर्सन से हुआ हो तो आपको जो है विद preposition लगाना है। जब आगे कोई मैटर के बारे में बात की जाए तो आपको ओवर preposition लगाना है। तो यहाँ पे जो है मैटर के बारे में बात की गई है, मतलब ज़मीन के एक टुकड़े को लेकर जो है बात की गई है, तो यहाँ पे जो है ये मैटर है, तो इसलिए यहाँ पे जो है ओवर preposition आया है। यहाँ पे अगर कोई पर्सन होता तो आपको विद preposition लगाना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 28 का राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उनमें ज़मीन के एक टुकड़े को लेकर झगड़ा हुआ है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा उनका किसी मैटर के बारे में झगड़ा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे जो है ओवर preposition यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 जो है, she wants to get rid blank the brown fox. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा गेट रिड ऑफ, तो यहाँ पे जो है ऑफ preposition यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वह जो है भूरी लोमड़ी से छुटकारा पाना चाहती है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा get rid of the brown fox. तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 30, I was invited blank tea by his mother. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है इनवाइटेड के बाद जो preposition आता है ये टू preposition आता है, इनवाइटेड टू। तो यहाँ पे I was invited to tea by his mother. तो यहाँ पे जो है इसका मतलब हो जाएगा मुझे उसकी माँ ने चाय पर आमंत्रित किया था, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 31, you can not see James blank naked eyes. तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। Thank you friends, आप लोगों ने जो है 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।